Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों एक बहुत अच्छी खासी डिपार्टमेंट से वैकेंसीज निकल के आ रही है एस सी सी एल से, यानी कि the Singareni colliery company limited coal India की तरफ से वैकेंसीज निकल के आ रही है। बहुत अच्छी खासी वैकेंसी है। देखिए सबसे पहली बात, ये अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी है, बट ये मौका मत छोड़ना अगर आपका ड्रीम है कोल इंडिया में जॉब करना। मैं काफ़ी सारा सीक्रेट बताने वाला हूँ, फैक्ट बताऊंगा द सिंगरेनी कोलरी कंपनी से रिलेटेड। सो प्लीज़ जितने भी student tenth plus ITI student है इस वीडियो को पूरा देखिएगा। इसमें अप्लाई कैसे करना है, कौन कौन बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, नॉन एंड लोकल का क्राइटेरिया यहाँ पर दिया जाता है। जब भी साउथ में निकलती है वैकेंसीज यार लोकल कैंडिडेट का ही सिलेक्शन होता है कुल मिलाकर मानो तो यहाँ पर बढ़िया अपॉर्चुनिटी तो होती है। देखिए कोल इंडिया में जब भी वैकेंसीज आती है ना तो फ्रेशर आईटीआई वाले अप्लाई नहीं कर पाते हैं। जो अप्रेंटिसशिप करते हैं कोल इंडिया से, अदर देन डब्ल्यूसीएल या फिर एससीएल, सीसीएल हो गया, ये सबसे जब भी निकलती है, एक महानदी कोलफील्ड लिमिटेड है, सबसे वैकेंसी जब भी निकलती है ना तो आईटीआई प्लस एनएससी डिमांडेड की जाती है। तो यही सबसे एनएससी आपको मिलेगा, कोल इंडिया से करेंगे काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स दिखने को मिलेगा। सो प्लीज़ अगर कोल इंडिया में जॉब करना चाहते हैं, जब भी निकले कोल इंडिया से अप्रेंटिसशिप जरूर ज्वाइन करना। और एक बात मैं बता दूं, चलिए वीडियो में ही बताते हैं। Okay, let start now. Hey guys, sorry, तो ये है Official Notification जिसे आप देख सकते हैं। वैकेंसीज निकाली गई है एससीसीएल यानी कि the Singareni colliery company limited की तरफ से अप्रेंटिसशिप एक्ट 1961 के तहत zero two oblique two thousand twenty two की ये सेकेंड रिक्रूटमेंट है यहाँ पर, और ये बहुत अच्छी खासी वैकेंसीज है गाइस। देखिएगा इसमें काफ़ी सारा मैं फैक्ट बता दूं। सबसे पहले आ, इसकी जो ऑनलाइन फॉर्म है 25 जुलाई से, यानी कि आज से ही फॉर्म फिल कर सकते हैं। एक बार कमेंट करके फटाक से बताओ कि फॉर्म अप्लाई की वीडियो कौन कौन चाहता है। जितने भी स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहे हैं फॉर्म अप्लाई की वीडियो चाहिए, फटाक से जाकर मुझे कमेंट करो सर फॉर्म अप्लाई की वीडियो चाहिए। 6 अगस्त 2022 तक ही लास्ट डेट है, ज़्यादा टाइम आपको नहीं मिला है अपना अप्लाई करने के लिए। और एनएपीएस रजिस्ट्रेशन के जरिए एमटीबी भी बिफोर 8 अगस्त 2022 सिर्फ रखी गई है यहाँ पर। देखिए मैं ये बात बता दूं, कोल इंडिया में जब भी वैकेंसीज निकलती है तो वो सिर्फ फ्रेशर आईटीआई वाले अप्लाई नहीं कर सकते हैं भैया, वहां पर वही अप्लाई कर सकते हैं ना जो कि अप्रेंटिसशिप किए हुए होते हैं। और सबसे बड़ी बात, the Singareni colliery company limited, western coalfield limited and Mahanadi coalfield limited, ये सबसे वैकेंसीज बहुत आसी निकलती है। S C S C S C C L से भी निकलती है, एस सी सी एल से यानी कि साउथ ईस्ट कोलफील्ड लिमिटेड से, तो वो सबसे वैकेंसीज बहुत ज़्यादा निकलती है। H E M M operator की, सर्वेयर की, माइनिंग सर्वेयर की, I T I technician की, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा एलिजिबिलिटी होगी। और नेक्स्ट राउंड में बताऊँ तो 2022 में कोल इंडिया से भर्ती निकलने वाली है, तो अपॉर्चुनिटीज़ आपको देखने को मिलेगी। अगर बाई चांस 2022 में ना निकले, 2023 में निकलती है तो आपको बेनिफिट्स मिल जाएगी। सो प्लीज़ ज़रूर ये सब मत छोड़ना यार, कोल इंडिया से जब भी भर्ती निकलती है तो बताने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए इस तरह की अप्रेंटिसशिप। काफ़ी बीटेक वाले बंदे सोचते हैं, लेकिन अब आईटीआई वाले बच्चे अप्रेंटिसशिप पे मुंह मोड़ रहे हैं, पता चलेगा कोई बात नहीं है, लेकिन अभी जो ट्रेंड चल रहा है उस पर भरोसा मत करो। ओके, एक्स आईटीआई वाले कैंडिडेट इस फॉर्म को बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई कैसे करना है देखते हैं। पहले ट्रेड, तो गाइज ये है official notification the Singareni colliery company limited, ये सर्कुलर है। ऑल माइनिंग डिपार्टमेंट से वैकेंसीज निकाली गई है। सबसे पहला ट्रेड देख लो गाइस, ट्रेड जो आपका होने वाला है वो आईटीआई की कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। Fitter, electrician, welder, mechanic diesel, mechanic motor vehicles यानी कि MMV, turner, machinist and draftsman civil. Trade समझ लिया आपको आपने। यहाँ से लेकर जो ट्रेड निकाली गई है, एक सेकेंड, यहाँ से लेकर जो यहाँ तक ट्रेड आपकी होने वाली है, ये ट्रेड देख लेना, ये सब ट्रेड के स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, ध्यान रखना। और इसमें जो ट्रेड है totally ministry of skill development entrepreneurship के हिसाब से आपकी होने वाली है। और R D S D Hyderabad ये किसे क्लोज करेगी सेक्शन थर्टी वन थर्टी सेवन के तहत। सबसे पहले जिस कैंडिडेट को भी अप्लाई करना है एन ए पी एस पोर्टल पे अप्लाई करना होगा, अप्रेंटिसशिप पोर्टल के जरिए मिनिस्ट्री ऑफ स्किल डेवलपमेंट में। यहाँ पर जाके आप सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करो, देन अप्लाई करनी होगी। अब यहाँ पे बात करते हैं एप्लीकेशन मैं बता चुका हूँ 25 जुलाई से 2022 और 6 अगस्त तक इसकी लास्ट डेट होने वाली है। उसके बाद जब आप अप्रेंटिसशिप रजिस्ट्रेशन कर लोगे तो आना है इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करके आपको यहाँ पर अप्लाई भी करनी होगी। एप्लीकेशन की प्रोसेस की मैं बात करूँ तो आपकी जो आपकी इंटर सीनियरिटी विथ यानी reference the year passing ITI के रिगार्डिंग यानी मार्क्स बेसिस पे ही आपकी सिलेक्शन होगी, जिसमें से ओपन जो non local and local candidate होंगे पाँच परसेंट लिया जाएगा, लोकल कैंडिडेट को यहाँ पर नाइन्टी फाइव परसेंट को। ये ऐसा ही होता है यार, मतलब यही होता है, सब अपॉर्चुनिटीज अच्छा देता है, बट लोकल कैंडिडेट को 95 परसेंट लिया जाता है, नॉन लोकल एंड लोकल में आते हैं उसको पाँच परसेंट लिया जाता है। Selected in other category as per guidelines के हिसाब से देख सकते हैं। Date of birth, SSC certificate ये सब आपकी मांगी जाएगी। और सिक्सटीन डिस्ट्रिक्ट ऑफ तेलंगाना, इसमें किसको किसको बताया गया है, current sixteen district in state of Telangana जो है उसमें से किया गया है, आ, जो कि नेम लिखा गया है, ये लोकल कैटेगरीज में आते हैं। देन विल कम अंडर, जो अंडर जो कि Telangana state will come under non non local categories. तो ये चीज़ें समझ गए होगी कि लोकल और नॉन लोकल में यहाँ पर क्या बताया गया है। एक्चुअली में रिजर्वेशन भी मिलेगी, वो लोकल कैंडिडेट को मिलेगी। यहाँ पर अप्लाई करने के लिए 28 ईयर रखी गई है अप्रेंटिसशिप ऑनलाइन के लिए, यानी कि 28 साल के युवा अप्लाई कर पाएंगे। एज क्या क्या होनी चाहिए वो आप देख सकते हैं। Open local plus non local पाँच परसेंट, यही रिजर्वेशन आपको मिलेगा, वो लोकल वालों को मिलेगा। On roll employ of S जो S S C L having I T I study किए हैं पीरियड में, वो अप्लाई कर सकते हैं, उसके लिए बेनिफिट्स मिलने वाले। करंट डिस्ट्रिक्ट में क्या क्या रखा गया है या एक बार आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं रजिस्टर्ड एम के, उसके हिसाब से अप्लाई करो यार, मतलब सीधी सी बात है। अपॉर्चुनिटी तो अच्छा देता है लेकिन लोकल एंड नॉन लोकल में डिवाइड कर दिया जाता है। इससे क्या होता है कि अदर स्टेट वाले अप्लाई नहीं कर पाते हैं, यही झंझट होता है सब चीज़ में, जो कि बिल्कुल गलत है। टोटली सेंट्रल यहाँ पर करती है रिकवर, तो सेंट्रल को अपॉर्चुनिटीज़ देनी चाहिए। स्कूल स्टडी सर्टिफिकेट है, आप देख लेना। और ये आपका होने वाला है सर्टिफिकेट ऑफ रेसिडेंस की, जो भी कैंडिडेट एलिजिबल है यार देख लो एक बार, कुछ भी डाउट हो कमेंट कर लेना। वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले जाए।